हेलो स्टूडेंट्स, उस लेक्चर में हम प्रतिजन या Antigen के बारे में अध्ययन करेंगे। हम जानेंगे कि Antigen क्या है, वो किस प्रकार के पदार्थों से मिलकर बने होते हैं और वो किस प्रकार Antigen एंटीबॉडी रिएक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। Antigen कोई भी ऐसा सबस्टांस है, कोई भी ऐसा पदार्थ है जो कि जब शरीर में प्रवेश करता है तो प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया, जिसे इम्यूनोलॉजिकल रेस्पॉन्स कहते हैं, उसको उत्पन्न करता है। ये जो बाहरी पदार्थ होते हैं इनको Antigen या प्रतिजन कहा जाता है। Antigen बॉडी में विशिष्ट प्रकार की जो एंटीबॉडीज होती है उनके निर्माण को प्रेरित कर सकते हैं। कुछ Antigen प्रतिरक्षी निर्माण को प्रेरित करते हैं, जबकि कुछ Antigen ऐसे भी होते हैं जो कि प्रतिरक्षी एंटीबॉडी को बनाने को प्रेरित नहीं करते, लेकिन वे कुछ ऐसे सेल्स को प्रेरित करते हैं जिससे कि वो सेल्स Antigen को या जो रोगजनक होता है उनको डिस्ट्रॉय कर देती है। इसीलिए Antigen ऐसा बाहरी पदार्थ है जो कि जीवों के शरीर में प्रवेश करने के पश्चात प्रतिरक्षी या कोशिका मध्यस्थ प्रतिरक्षा यानी ह्यूमरल या सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी की जो रिएक्शंस होती है उसको उत्पन्न करवा देता है। वैसे देखा जाए तो Antigen जो होता है वो दो तरह के कार्य करते हैं मेनली। एक तो प्रतिरक्षी की जो प्रतिक्रिया होती है एंटीबॉडी रिएक्शंस, उसको वो प्रेरित करता है, और प्रतिरक्षी या कोशिका के साथ एक स्पेसिफिक रिएक्शन करता है। किसी भी बाहरी पदार्थ को Antigen के रूप में कार्य करने के लिए जनरली उसका मोलिकुलर वेट है वो 8000 या इससे अधिक होना चाहिए। 8000 से कम आणविक भार वाले जो पदार्थ होते हैं वो शरीर में प्रवेश करने पर जनरली एंटीबॉडीज उत्पन्न नहीं करते हैं, लेकिन ये एंटीबॉडी ये जो इम्यूनिटी क्षमता को स्ट्रॉन्ग करने में हेल्पफुल होते हैं। और ऐसे पदार्थ जो कि जिनका मोलिकुलर वेट 8000 से कम हो उनको हैप्टेंस कहते हैं।
जो प्रतिजनकता होती है यानी एंटीजेनिसिटी, उसका प्रकरण सामान्यतः Antigen के बड़े अणु की सतह पर जो छोटे आणविक समूह होते हैं उन पे डिपेंड करता है। जो ये इकाइयाँ होती है Antigen के ऊपर, उनको एपिटोप या एंटीजेनिक डिटर्मिनेंट यानी प्रतिजन निर्धारक कहा जाता है। ये प्रतिजन के एक ऐसे छोटे क्षेत्र को दर्शाते हैं जिनका जो केमिकल कंपोजिशन होता है, संगठन, वो काफ़ी स्पेसिफिक होता है, विशिष्ट होता है, और यही उस पर्टिकुलर Antigen को विशिष्टता प्रदान करता है, इसीलिए इनको एंटीजेनिक डिटर्मिनेंट कहते हैं। प्रोसेसिव प्रोसेसिंग ऑफ Antigen की बात करें तो शरीर में बी लिम्फोसाइट एक्स्ट्रासेलुलर फ्लूइड में उपस्थित प्रतिजन की पहचान और उसके साथ बंधन करती है, जबकि टी लिम्फोसाइट केवल प्रतिजनिक प्रोटीन के खंडों की पहचान करती है, जो पहले प्रोसेस में गुजरकर मेजर हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स प्रतिजन के साथ संबंधित होकर प्रदर्शित होते हैं। अब हम टाइप्स ऑफ Antigen की बात करें तो प्रतिरक्षा जनत्व यानी एंटीजेनिसिटी और क्रियाशीलता के आधार पर Antigen अलग-अलग प्रकार के होते हैं। जैसे पूर्ण प्रतिजन या कंप्लीट Antigen, ये वो पदार्थ होते हैं जो शरीर में एंटीबॉडी या, या इम्यूनिटी रिएक्शन को प्रेरित करते हैं और विशिष्ट एंटीबॉडी के साथ क्रिया करते हैं। ऐसे पदार्थ को पूर्ण प्रतिजन या इम्यूनोजन कहते हैं। इम्यूनोजन क्योंकि ये इम्यून रिएक्शन को प्रेरित कर रहे हैं। दूसरे होते हैं हैप्टेन। हैप्टेन में क्रियाशीलता का गुण तो पाया जाता है और ये, लेकिन ये एंटीबॉडीज़ के उत्पादन को प्रेरित नहीं करते हैं। उसके बाद है प्रो Antigen. ये कम मॉलिक्यूलर वेट वाले केमिकल्स होते हैं जो कि एंटीबॉडीज़ के उत्पादन को प्रेरित नहीं करते हैं। जब इन पदार्थों का स्किन पर स्मीयर लगाया जाता है, इनको अप्लाई किया जाता है तो ये अतिसंवेदिता या कोशिका मध्य माध्य प्रतिरोधकता को दर्शाते हैं। उसके बाद है क्रिप्ट Antigen यानी गुप्त प्रतिजन। ये प्रतिजन निर्धारक यानी डिटर्मिनेंट होते हैं। ये प्रतिजन प्रतिरक्षी अभिक्रिया यानी Antigen एंटीबॉडी रिएक्शन के समय उपलब्ध नहीं होते। नेक्स्ट प्रकार है स्यूडोक्रिप्ट Antigen यानी मिथ्या गुप्त प्रतिजन। इस प्रकार के जो प्रतिजन होते हैं वो सतह के नीचे उपस्थित होते हैं, अतः जो सीरोलॉजिकल टेस्ट होते हैं उसके दौरान ये ये अपियर नहीं होते हैं। नेक्स्ट है ऑटो Antigen यानी स्वतः प्रतिजन। इस प्रकार के प्रतिजन जब एनिमल्स में स्वयं की प्रतिरक्षी क्षमता कम हो जाती है तो शरीर के प्रतिरक्षी तंत्र को प्रतिरक्षी का उत्पादन हेतु प्रेरित करता है। जो इम्यून सिस्टम होता है खुद की बॉडी के, उसको एंटीबॉडीज़ के लिए प्रेरित करता है, उसको बोलते हैं ऑटो Antigen. एलो Antigen, इस प्रकार के जो Antigen होते हैं वो एक ही जाति के कुछ जो मेंबर्स होते हैं उनकी बॉडी में पाए जाते हैं। जैसे मनुष्य का लिए एग्जांपल दें तो जो ए बी वो जो ब्लड ग्रुप है उसमें जो ए बी Antigen होते हैं वो मनुष्य में पाए जाते हैं, आर एच Antigen पाया जाता है, तो उस प्रकार के Antigen को एलो Antigen कहते हैं। अब हम बात करते हैं केमिकल नेचर ऑफ Antigen की, कि Antigen की रासायनिक प्रकृति क्या है, रासायनिक रूप से वो किस प्रकार के पदार्थ होते हैं। तो Antigen के बारे में हमने जाना कि जनरली ये क्या है कि बड़े अणु होते हैं, इनका मॉलिक्यूलर वेट आठ हज़ार से अधिक होता है। अब केमिकली इनको देखा जाए तो ये protein, nucleic acid, polypeptide, lipid, lipoprotein, glycoprotein आदि होते हैं। टी लिम्फोसाइट जो होती है, जिनके बारे में आगे बढ़ेंगे, वो सिर्फ प्रोटीन नेचर के जो Antigen होती है उनके साथ ही रेस्पॉन्स करती है। लेकिन जो बी लिम्फोसाइट होती है जो कि एंटीबॉडी बनाती है, वो प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, न्यूक्लिक अम्ल आदि अलग अलग प्रकृति के जो Antigen होते हैं उनके साथ ये रिएक्शन करती है।
आंशिक प्रतिजन या हेप्टेन जो होते हैं उनमें इम्यूनोजेनिसिटी का गुण नहीं पाया जाता है। ये शरीर में प्रवेश के बाद प्रोटीन के साथ बाइंड हो जाते हैं और प्रतिरक्षी क्रिया को इंड्यूस करते हैं। अब हम बात करते हैं प्रतिजन निर्धारक की, यानी Antigen डिटर्मिनेंट की। Antigen के जो अणु होते हैं उनके कुछ विशेष क्षेत्र ऐसे होते हैं जो कि एंटीबॉडी के साथ क्रियाओं को प्रेरित करने का कार्य करते हैं। ये जो स्पेसिफिक एरिया होते हैं, क्षेत्र होते हैं, उन्हें प्रतिजन निर्धारक, एपिटोप या एंटीजेनिक डिटर्मिनेंट कहते हैं। ज़्यादातर Antigen में कई प्रकार के एपिटोप्स पाए जाते हैं जो एक पर्टिकुलर एंटीबॉडी या कुछ विशिष्ट प्रकार की टी लिम्फोसाइट को प्रेरित करते हैं। यानी अलग-अलग प्रकार के जो एपिटोप्स होते हैं वो अलग-अलग प्रकार की एंटीबॉडी या टी लिम्फोसाइट को प्रेरित करते हैं। रासायनिक दृष्टि से Antigen निर्धारक जो होते हैं एपिटोप्स, वो शुगर्स, एमिनो एसिड्स, कार्बनिक अम्ल, कार्बनिक क्षार, हाइड्रोकार्बन या एरोमेटिक समूह होते हैं। Antigen की सतह पर ये जो Antigen डिटर्मिनेंट होते हैं उनकी जो संख्या होती है उसको संयोजकता कहते हैं, वैलेंसी। यानी Antigen की जो बॉडी है उसके ऊपर कितने निर्धारक है, कितने एपिटोप्स है, उसको संयोजकता कहते हैं। और संयोजकता के आधार पर ही ये जो Antigen निर्धारक होते हैं वो निम्न प्रकार के होते हैं: मोनोवैलेंट, बाइवेलेंट, ट्राइवेलेंट या मल्टीवेलेंट। मल्टीवेलेंट प्रतिजन जो होते हैं वो मोनोवैलेंट प्रतिजन की तुलना में बहुत फास्ट एंटीबॉडी रिएक्शन दर्शाते हैं। और पूर्ण प्रतिजन जो होता है कंप्लीट Antigen, उसमें Antigen निर्धारक की संख्या अधिक होती है, जबकि जो हैप्टेन होता है उसमें Antigen डिटर्मिनेंट की संख्या कम होती है। अब उसके बाद हम बात करते हैं <clears throat> रिक्वायरमेंट ऑफ इम्यूनोजेनेसिटी की प्रतिरक्षा जनत्व के लिए क्या-क्या आवश्यकता होती है, एक Antigen में क्या-क्या गुण होना चाहिए जिससे कि वो इम्यून सिस्टम को इंड्यूस कर सके। इससे पहले हम इस डायग्राम के माध्यम से ये सम, समझेंगे कि जो एपिटोप्स होते हैं वो क्या होते हैं। ये डायग्राम हम देख रहे हैं तो इसमें एक बैक्टीरियल सेल है, ये बैक्टीरिया की सेल्स है। इस बैक्टीरिया के सेल के ऊपर अलग-अलग प्रकार के ये मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं। ये मॉलिक्यूल्स एपिटोप्स कहलाते हैं, जिनको एंटीजेनिक डिटर्मिनेंट्स भी कहते हैं। ये जो एपिटोप्स होते हैं वो अलग-अलग प्रकार के एंटीबॉडीज़ के साथ बाइंड हो सकते हैं, और या हम कह सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार के जो एपिटोप्स होते हैं वो अलग-अलग प्रकार के एंटीबॉडीज़ के प्रोडक्शन को इंड्यूस करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं रिक्वायरमेंट ऑफ इम्यूनोजेनिसिटी, यानी इम्यून सिस्टम को उत्पन्न करने के लिए या इम्यून सिस्टम को एक्टिव करने के लिए क्या-क्या आवश्यकताएं होती है। किसी भी Antigen जिसको इम्यूनोजन कहते हैं उसको वो गुण यानी इम्यूनोजेनिसिटी का जो गुण होता है उसको प्राप्त करने के लिए, यानी उसको एक Antigen के रूप में जानने के लिए, उसको Antigen बनने के लिए कुछ क्राइटेरिया होते हैं या कुछ आवश्यकता होती है। उसमें सबसे पहले है जेनेटिकली फॉरेन, यानी आनुवंशिक रूप से बाहरी। कोई भी अणु प्रतिरक्षक या इम्यूनोजन के रूप समान कार्य करने के लिए ये आवश्यक है कि वह आनुवंशिक रूप से बाहरी होने चाहिए। बॉडी जो जीवों का शरीर होता है उसके लिए ये बाहरी हो। कई बार शरीर में स्वयं के ऊतकों की पहचान बाहरी Antigen के रूप में हो जाती है, जिससे ऑटो इम्यून डिजीज़ उत्पन्न हो जाती है। तो ये तो ऑटो इम्यून के केस में होता है, लेकिन सामान्यतया जो इम्यून सिस्टम होता है वो फॉरेन मटेरियल यानी जो बाहरी पदार्थ होता है उसी से ही एक्टिव होता है और उसको Antigen कहते हैं। सेकंड जो रिक्वायरमेंट है वो है मॉलिक्यूलर वेट या मॉलिक्यूलर साइज की हम बात करें तो आणविक भार द्वारा भी इम्यूनोजेनिसिटी का निर्धारण होता है। जिन अणुओं का जो वेट है वो दस हज़ार डाल्टन से अधिक होता है, वही Antigen के रूप में कार्य कर सकते हैं, और जिनका सामान्यतः दस हज़ार से कम होता है वे Antigen और हेप्टेन का कार्य, वो Antigen हेप्टेन का कार्य करते हैं। नेक्स्ट है केमिकल कॉम्प्लेक्सिटी। जो शुद्ध फैट्स होती है वो इम्यूनोजेनिक नहीं होती, वो इम्यून रेस्पॉन्स को प्रेरित नहीं करती है। इसी प्रकार मोनोमेरिक प्रोटीन सिर्फ सहनशीलता को प्रेरित करती है, जबकि पॉलीमेरिक जो प्रोटीन होते हैं वह इम्यूनोजेनिसिटी को प्रेरित करते हैं। उसके बाद कन्फर्मेशन या विन्यास, किसी अणु की एंटीजेनिसिटी के लिए निश्चित विन्यास का होना अत्यंत आवश्यक होता है। फॉर एग्जांपल, लाइसोजाइम जो होता है उसमें एस एस बंध उपस्थित होता है जो अच्छे Antigen का कार्य करते हैं। यदि एस एस बंध टूट जाए तो उनकी जो एंटी इम्यूनोजेनिसिटी होती है वो कम हो जाती है। एक और जो चीज़ होती है वो है sequence of amino acids, amino acids का क्रम। एमिनो अम्ल का जो सीक्वेंस होता है, क्रम होता है, वह भी इम्यूनोजेनिसिटी के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है या इम्यूनोजेनिसिटी को अफेक्ट करता है, प्रभावित करता है। जनरली जो इफ़ेक्टिव जो Antigen होते हैं उनमें क्या होता है कि हम प्रोटीन Antigen की बात करें, उनमें क्या होता है कि एमिनो एसिड का जो सीक्वेंस होता है वो एक पर्टिकुलर होता है। हम कह सकते हैं कि Antigen बनने के लिए एक पर्टिकुलर एमिनो एसिड की सीक्वेंस होती है, उसकी आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है मोबिलिटी, गतिशीलता, यानी प्रतिजन अणु के कुछ खंडों की गतिशीलता होती है वो इम्यूनोजेनिसिटी को प्रभावित करती है। जिन खंडों में अधिक गतिशीलता पाई जाती है उनमें अधिक इम्यूनोजेनिसिटी या प्रतिरक्षा जनत्वता पाई जाती है। इसके अलावा स्पेशल कॉम्प्लीमेंट्रिटी, ये भी इम्यूनोजेनिसिटी को प्रभावित करती है। Antigen और एंटीबॉडी में जो अंतर्क्रिया होती है वो Antigen निर्धारक और पैराटोप, पैराटोप होता है एंटीबॉडी का पार्ट, जो एंटीबॉडी होती है उसका पार्ट होता है जो Antigen से रिएक्ट करता है वो पार्ट पैराटोप कहलाता है। और एपिटोप तो Antigen का खंड होता ही है, तो जब Antigen और एंटीबॉडी में रिएक्शन होती है तो एपिटॉप और पैराटॉप की जो ज्यामितीय कॉम्प्लीमेंट्रिटी होती है, जिसे संपूरकता कहते हैं, वो काफ़ी महत्वपूर्ण रोल निभाती है। इस प्रकार हमने देखा कि जो एंटीजन्स होते हैं वो Antigen इम्यून रेस्पॉन्स को इंड्यूस करने के लिए कुछ विशेषताएं रखते हैं। उन विशेषताएं या आवश्यकताएं के पूरा होने पर ही कोई भी बाहरी पदार्थ Antigen के रूप में कार्य कर सकता है और वो बॉडी के जो इम्यून रेस्पॉन्स है उसको प्रेरित कर सकता है। Thank you.